हेलो दोस्तों, कैसे हैं? पिछले वीडियो में हम लोग सीखे थे कॉनकेव मिरर में इमेज कैसे बनता है। आज हम लोग सीखेंगे कॉन्वेक्स मिरर में इमेज कैसे बनता है और सीखेंगे Sign convention, चिन्ह परिपाटी। मतलब हम लोग जब न्यूमेरिकल बनाते हैं तो हम लोग ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को, इमेज डिस्टेंस को, ऑब्जेक्ट हाइट को, इमेज हाइट को कैसे कंसिडर करते हैं, ये पॉजिटिव लेते हैं, निगेटिव लेते हैं, कैसे लेते हैं, ये हम लोग सीखेंगे दोस्त। तो सबसे पहले सीखेंगे कि कॉन्वेक्स मिरर में इमेज कैसे बनता है। जैसे हम लोग क्या पढ़े थे, कॉन्केव मिरर में पढ़े, उसका छह तरह का इमेज बनता था उस पर, अलग अलग पोजीशंस पे अगर मिरर के सामने ऑब्जेक्ट रखेंगे तो अलग अलग जगह पर उसका इमेज बनेगा। कॉन्वेक्स मिरर में दोस्त उतना कॉम्प्लेक्स नहीं है जितना कि कॉन्केव मिरर में था, ठीक है। यहां पर बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल, सिर्फ दो ही बनता है, ठीक है, सिर्फ दो ही जगह पर पोजीशन पे हम लोग रखते हैं तो इमेज मेरा बनता है, उससे ज़्यादा नहीं बनता है। ये बहुत सिंपल है। उसके बाद हम लोग Sign convention पे ध्यान रखते हैं दोस्त, ठीक है। सबसे पहले सीखेंगे कॉन्वेक्स मिरर में। तो कुछ हम लोग पहले एक हल्का सा आ, कुछ चीज़ समझ लें दोस्त। हम लोग ऑलरेडी समझे हुए हैं, बट हम लोग क्या कर रहे हैं, एक बार हल्का सा ब्रीफली रिकैप करेंगे। हम लोग क्या सीखे थे, कोई भी लाइन, चूंकि देखो इसमें क्या होता है, ये होता है हमारा कॉन्वेक्स मिरर, इसको हम लोग की उत्तल दर्पण बोलते हैं, ठीक ठीक है, उत्तल दर्पण बोलते हैं इसको। चूंकि ये अंदर से पॉलिश्ड होता है, बाहर से रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट हमेशा हमको इस तरफ ही रखना पड़ेगा, मतलब मिरर से बाहर की ओर रखना पड़ेगा, क्योंकि रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर है। क्लियर है? तो यहां पर ऑब्जेक्ट हम यहां रखेंगे, यहां रखेंगे, यहां रखेंगे, कहीं भी रखेंगे। तो इसका चूंकि क्या होता है, इस हमारा मिरर का जो फोकस होगा वो मिरर के अंदर वाले हिस्से में होगा। मतलब मान लेते हैं कि ये हमारा फोकस है, ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर है दोस्त, ऐसे ही होता है ना, ठीक है। चलो अब कोई ऑब्जेक्ट कहां रख सकते हैं, मिरर के सामने में, चूंकि ये मिरर के बाहर वाला हिस्सा है तो यहां पर कोई फिक्स थोड़ी है, यहां पर ना मेरा फोकस दिख रहा है, ना सेंटर ऑफ कर्वेचर दिख रहा है, ना मेरा कुछ दिख रहा है। तो मेरा इसके लिए ये वाला जो स्पेस है क्या है मेरे लिए, ओपन है। ओपन मतलब आप कहीं भी रख सकते हैं इमेज को, ऑब्जेक्ट को, सॉरी ऑब्जेक्ट को कहीं भी रख सकते हैं, ठीक है। तो आप हम सवाल पूछेंगे सर कहां रख दें, ठीक है। इसके हम दो पोजीशन आपको बताते हैं, दो जगह पर हम लोग इसको रख सकते हैं। सबसे पहला क्या होता है, एक तो हम इनफाइनाइट पर रख दें, और दूसरा होता है मिरर और इनफाइनाइट के बीच में कोई एक ऐसा डिस्टेंस जिसको आप मेजर कर सकते हैं, जिसको आप मेजर कर सकते हैं। अगर यहां पर इनफाइनाइट पर रख दें तो आप उसको मेजर कर पाएंगे उस डिस्टेंस को? नहीं कर सकते। That will not be measured at all.
बट इफ देयर इज, जिसको आप मेजर कर सकते हैं, इट मीन्स व्हाट, आप उसको कहां रख रहे हैं, मिरर और इनफाइनाइट के बीच में, जिसको आप मेजर कर पाते हैं। यानी दो पोजीशन हो गया। पहला इनफाइनाइट, इनफाइनाइट पे कैसे रे आएगी दोस्त, आपको भी पता नहीं, हमको भी पता नहीं है, बट वी कंसीडर्ड कि क्या होता है, कोई भी मिरर पे आएगा तो ऐसे ले सकते हैं, ऐसे ले सकते हैं, या फिर हम इसको अगर सिंपल वे में लें तो इसको हम लोग ऐसे, याद होगा, हम लोग ऐसे ऐसे ले सकते हैं, ऐसे ऐसे ले सकते हैं, रे आती है, यहाँ से रिफ्लेक्ट होगी, ऐसे जाएगी, इधर से रिफ्लेक्ट होगी तो ऐसे आएगी। इनफाइनाइट है ना दोस्त, तो हमारे पास कोई भी फिक्स तो है नहीं कि रे किधर से आ रही है। तो यहाँ से क्या होता है, ये रिफ्लेक्ट होके कुछ इस सर्टेन पॉइंट पे मिलती हुई दिखती है, ये हमारा फोकस होता है, ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस होता है, ये हमारा सी होता है, ऐसा कुछ होता है। यानी इनफाइनाइट पे रखा हुआ ऑब्जेक्ट जिसका डिस्टेंस आप मेजर नहीं कर सकते हैं, उसका जो इमेज बनता है बहुत ही माइन्यूट, बहुत छोटा, बहुत छोटा, हाईली डिमिनिश्ड फोकस पे बनता है। यहां पर भी आप देखेंगे, यहां से ऐसे हो जाएगा, यहां से ऐसे हो जाएगा, सॉरी ऐसे जाएगा, आप जैसे मर्जी वैसे बना सकते हैं दोस्त। तो यहां से ये ऐसे आएगा, यहां से आपका जो ये बेंड कर रहा है ऐसे, तो ये भी आपका कुछ ऐसे आएगा, और ये कुछ सर्टेन ने tends to focus, tends to focus पे ये बहुत ही माइन्यूट बनता है, बहुत माइन्यूट। हम तो चूंकि बड़ा बना के आपको दिखा रहे हैं ताकि आपको समझ में आए, बट कुछ इस तरह का बनेगा आपको, जो कि ऑलमोस्ट इनविजिबल होगा, ऑलमोस्ट इनविजिबल, बहुत छोटा, बहुत छोटा बन जाएगा आपको। इनविजिबल तो नहीं होगा, दिखेगा जरूर आपको, बट बहुत छोटा रहेगा, ठीक है। इस तरह का आपका इमेज बनता है दोस्त, ठीक है। ये हमारा फोकस से बन जा रहा है, ये इमेज इस तरह से हमारा बनेगा। तो कैसा कैसा कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा, सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा दोस्त, ये बहुत छोटा, यानी कि हाईली, हाईली डिमिनिश्ड, यानी कि बहुत बहुत छोटा। इसको आप क्या बोल सकते हैं, बहुत बहुत छोटा हो सकता है। दूसरा क्या होगा, सीधा होगा, सीधा बोले तो इरेक्टेड। तीसरा क्या होगा दोस्त, क्या होगा, काल्पनिक होगा, काल्पनिक होगा यानी कि वर्चुअल इमेज होगा, ऐसा हो सकता है। एक दूसरा पोजीशन क्या होगा दोस्त, एक दूसरा पोजीशन होता है जिसको कि आप मेजर्ड कर सकते हैं, मतलब ये आपका मिरर होगा, ये आपका मिरर है, ये आपका पी है। अगर इमेज को कहीं पर भी, ऑब्जेक्ट को कहीं पर मान लो यहाँ रख दिए, मान लो यहाँ रख दिए, इसको हम क्या करेंगे दोस्त, पैरेलल लाइन ऐसे लेके जाते हैं, क्लियर है। ये यहाँ से क्या होगा, ऐसे रिफ्लेक्ट करेगा, यहाँ से ऐसे जाएगा। मान लेते हैं कि यहाँ पर इसका फोकस है, तो यहाँ पर इसका क्या होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा। तो यहाँ से जब लॉट बढ़ेगा तो कुछ यहाँ बनेगा। और इस लाइन को हम जानते हैं कि अगर कोई भी लाइन को सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजारते हैं तो वो उसी लाइन पे जाता है और उसी लाइन पे लौट के आता है, क्योंकि ये परपेंडिकुलर होता है, रेडियस होता है, आपको याद होगा। चलो ठीक है, इसको अगर ऐसे मिलाएं, इसको सी से मिला देना है दोस्त, ऐसे मिलाएंगे, थोड़ा सा लाइन मेरा टेढ़ा है लेकिन आप लोग स्केल से बनाइएगा तो आप लोग अच्छा बनेगा, ठीक है। ऐसे जाएगा और ऐसे लौट के आ जाएगा, तो जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा इसी पॉइंट पे यहाँ पर इमेज बनेगा। मान लेते हैं ये ए बी है, तो क्या बनेगा, ये ए डैश बी डैश बनेगा। ये ए डैश बी कहाँ बना, फोकस और पोल के बीच में बन रहा है, यानी सारा इमेज इसका फोकस पे या फोकस और पोल के बीच में बनेगा दोस्त, ऐसा ही बन रहा है इसका इमेज, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसका भी जो कैरेक्टरिस्टिक होगा कैसा होगा, पहला होगा ये छोटा होगा, हाँ ये दिखेगा आपको, ठीक है। जैसे आप चम्मच में भी करके देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। चम्मच ले लीजिए, चम्मच का ये वाला अगर अंदर से ऐसे करके देखेंगे चम्मच से, तो ये वाला पोर्शन में देखिएगा आपका छोटा सा फोटो बन जाता है, ठीक है। ये आपका बन गया, तो क्या बनेगा, पहला क्या होगा, ये डिमिनिश्ड बनेगा। डिमिनिश्ड बोले तो छोटा, दूसरा बोलेंगे इरेक्टेड, इरेक्टेड बोले तो सीधा, और तीसरा क्या बनेगा, काल्पनिक, काल्पनिक बोले तो वर्चुअल, वर्चुअल बन जाएगा दोस्त। यानी कि हमारा डिमिनिश्ड बना, इरेक्टेड बनेगा और वर्चुअल बनेगा, ये तीनों इमेज हमारा बनेगा। इतना ही हम लोग देखते हैं इसमें दोस्त, इसी तरह का इमेज बनता है। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसका Sign convention. क्लियर है दोस्त? अब इसको इरेज करते हैं और Sign convention हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है दोस्त। अब हम लोग सीखते हैं Sign convention. अब Sign convention में क्या है, Sign convention का मतलब क्या है, चिन्ह परिपाटी। मतलब जब हम लोग मिरर फार्मूला से न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, किसी का हम लोग आपका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकालेंगे, उसका फोकल लेंथ निकालेंगे, उसका इमेज डिस्टेंस निकालेंगे, उसका हम लोग मैग्निफिकेशन निकालेंगे, तो इन सभी जगहों पर हमको इसका ज़रूरत पड़ता है। तो इसको कैसे हम लोग निकालते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जैसे एक में है रूल है, वैसे सब में रूल है, ठीक है। तो हम आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं, कोशिश कीजिएगा समझने का। मान लेते हैं हमें यहाँ पर कनकेव मिरर लिए हैं एक, ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है दोस्त, ठीक है। ये हमारा एम एम डैश अपर्चर है, पी पोल है, ये मेरा ए फोकल लेंथ है, ये मेरा सेंटर ऑफ कर्वेचर है। ऐसे हो गया, क्लियर है। आपको एक छोटा सा चीज और बना रहे हैं, आपको याद होगा ग्राफ, हम लोग ग्राफ पढ़ते थे। यहां पर एक ग्राफ प्लॉट किए हैं, ये है X, X dash, Y, Y dash. एक चीज और ड्रॉ करते हैं आपको समझाने के लिए, यहां पर नंबर लाइन याद होगा आपको, हम लोग बचपन में पढ़ते आ रहे हैं दोस्त, क्लास फोर फाइव से, फाइव सिक्स में आकर हम लोग बहुत अच्छे से, यानी हम आपको समझाने के लिए क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि आपको बढ़िया समझ में आए, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर में आ जाए। हम लोग तीन यहाँ पर फोटो बनाए हैं, एक हमारा कॉन्केव मिरर का बनाया है, दूसरा हम लोग ग्राफ प्लॉट किए हैं, यहाँ पर हम लोग नंबर लाइन ड्रॉ किए हैं दोस्त। एक्चुअली सब एक दूसरे से लिंक्ड है, इससे लिंक्ड ये है, इससे लिंक्ड ये है, सब बिल्कुल वैसा ही है, जैसे जैसे हम लोग देखेंगे वैसे वैसे देखेंगे। अब कुछ चीज़ समझते हैं यहाँ पे, समझने का बात यह है कि हम लोग कैसे, क्यों हम इतना सारा चीज़ ड्रॉ कर रहे हैं, इसका मेन पर्पस क्या है। इसमें सारा जो हम लोग कैलकुलेशंस होगा, जो भी हम लोग डिस्टेंस मेजर्ड करेंगे, सब पोल से करेंगे। कहाँ से करेंगे? सब पोल से मेजर्ड होता है सारा डिस्टेंस। तो अब आपको समझना क्या है कि सर हम पोल से बनाना है तो हम इतना सारा फिगर क्यों ड्रॉ कर रहे हैं। तो आप समझने के लिए कि कैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, आपको याद होगा हम लोग जब पढ़ते थे नंबर लाइन पे, तो जो राइट साइड में लेते थे, इस साइड में जीरो से, ये सब हम लोग क्या लेते थे? पॉजिटिव। और जीरो के बाएं साइड में क्या लेते थे? निगेटिव। याद है ना? हम लोग जब एक्स एक्सिस बनाते तो क्या करते थे, ये हमारा पॉजिटिव साइड होता था, एक्स का ये पॉजिटिव एक्स था और ये हमारा निगेटिव एक्स था, ऊपर में पॉजिटिव वाई था और नीचे में निगेटिव वाई था। आपको याद है ना? यानी हम लोग जो ऊपर लेते हैं सब पॉजिटिव लेते हैं, नीचे सब निगेटिव लेते हैं, राइट साइड में चलते हैं तो क्या पॉजिटिव और लेफ्ट साइड में लेते हैं तो निगेटिव। अब यहां पर एक चीज समझिए, राइट साइड में मतलब क्या, इस देखिए एरो का डायरेक्शन भी देखिए, अगर हम इस डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं तो पॉजिटिव है और इस डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं मतलब जिधर हम खड़े हैं मेरे डायरेक्शन में आइएगा इस पोल से तो निगेटिव है, अगर हम उस डायरेक्शन मतलब आगे की ओर बढ़ेंगे तो ये पॉजिटिव होगा। ध्यान देना यहाँ पे, यही चीज बस हम यहां समझा रहे हैं, यहां समझाने की मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको समझना सिर्फ इतना ही है। इस डायरेक्शन में बढ़ेंगे तो पॉजिटिव और यहां से पीछे की तरफ आएंगे तो निगेटिव। क्लियर है? बस खाली यहां समझिए, ये अपने आप बन जाएगा, सारा बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। क्लियर है? अब यहां पर समझाने की कोशिश करते हैं आपको, देखिएगा इसको भी एक तरह का आप मान लीजिए कि मेरा ये भी एक तरह का ग्राफ ही तो बन गया ना, ऐसे लाइन ड्रॉ कर दिए, ऐसे लाइन ड्रॉ कर दिए। तो इसमें सारा मेजरमेंट हम लोग पी से करते हैं, यानी पोल से करते हैं। ऑब्जेक्ट हम कहीं भी रखते हैं, इसमें ऑब्जेक्ट कहीं भी रखें, मान लेते हैं ऑब्जेक्ट हम यहां रख रहे हैं, ऑब्जेक्ट मेरा ए बी है, ठीक है, ऑब्जेक्ट मेरा ए बी है। इस ऑब्जेक्ट को अगर हम लोग यहां देखें तो क्या करेंगे, यहां से कोई भी ऑब्जेक्ट जब हम लोग इस डायरेक्शन में बढ़ते हैं टुवर्ड्स मिरर, तो मिरर क्या जाएगी, मिरर से जो रे जाएगी इस ऑब्जेक्ट से मिरर पे टकराएगी। कहाँ जाएगी मिरर, ये जो रे कहाँ जाएगी, ऑब्जेक्ट से मिरर की तरफ बढ़ेगी, सारा रे ऐसे जाएगा, यहां से टकराएगा। यानी जब मिरर के इस रे के डायरेक्शन में, इस light के डायरेक्शन में जो भी चीज रहेगा सब पॉजिटिव होगा। देखिए light का डायरेक्शन ऐसे ही ना, light के डायरेक्शन में जो भी हम लोग कैलकुलेशन करेंगे सब पॉजिटिव होगा। light का डायरेक्शन क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, हम लोग सारा मेजरमेंट पी से करेंगे, ठीक है। तो अब मान लेते हैं कि यही दूरी है, तो पी से हमको क्या करना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में जब भी चलेंगे, light के डायरेक्शन में चलेंगे, सारा पॉजिटिव होगा। मतलब सारा calculation in the direction of light, in the direction of light क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे हम लोग। डायरेक्शन ऑफ light के में जितना भी मेजरमेंट होगा सब पॉजिटिव होगा, ठीक है। यानी इस डायरेक्शन में जो भी लेंगे सब पॉजिटिव मेजरमेंट होगा इस डायरेक्शन में, light के डायरेक्शन में, ठीक है। अगर P से हम लोग मेजर कर रहे हैं, P से जब भी मेजर करेंगे, जो भी चीज मेजर करेंगे, अगर light के उल्टे डायरेक्शन में आएगा, मतलब इस डायरेक्शन में सारा मेजरमेंट होगा, सब निगेटिव होगा। जैसे क्या क्या होता है हम आपको बता दें। एफ मतलब क्या हो गया, फोकल लेंथ। आर मतलब क्या हो गया, radius of curvature, radius of curvature. उसके बाद यू क्या हो गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। वी क्या हो गया, हाँ, इमेज डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस हो गया। अब आपको देखना है फोकल लेंथ, हम लोग यहां से मेजर कर रहे हैं, एफ से मेजर कर रहे हैं टुवर्ड्स दिस डायरेक्शन। तो यहां से जब मेजर करेंगे तो एफ क्या लेंगे, कभी भी एफ तो इधर ही होगा ना, तो हम मेजर यहां से यहां तक एफ करेंगे, इसको लेंगे एफ, तो ये क्या होगा मेरा, हमेशा निगेटिव होगा, एफ हमेशा निगेटिव होगा। आर यहां से यहां तक की दूरी आर कहलाती है, ये हमेशा निगेटिव होगा, ठीक है। You object आप कभी भी रखिएगा तो मिरर के सामने ही रखिएगा ना, मिरर के सामने ही रख रहे हैं, मिरर के सामने रखेंगे तो क्या होगा, हमेशा मेजरमेंट हमको यहां से करना है, मेजरमेंट हमको यहां से रखना है, फीता यहां रखेंगे, नापेंगे तो कितना होगा भैया, चार सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर जो भी होगा, तो मिरर के सामने रखेंगे तो ये भी हमारा हमेशा निगेटिव होगा, ये ऑलवेज निगेटिव है, ऑलवेज निगेटिव है। अब रहा इमेज डिस्टेंस। अब इमेज डिस्टेंस क्या होगा, आपको याद होगा पांच कंडीशन में इमेज सब इधर ही बना था, सिर्फ एक ही कंडीशन में जो वर्चुअल इमेज बना था वो मिरर के दूसरे तरफ बना था। उस कंडीशन को छोड़ के, मतलब ये वाली कंडीशन को छोड़ के सारा इमेज मेरा इसी डायरेक्शन में बनेगा। तो यानी क्या होगा, इमेज भी हो जाएगा निगेटिव एक्सेप्ट जब मिरर के दूसरे साइड में बने तो ये भी निगेटिव हो जाएगा, ऑलवेज निगेटिव एक्सेप्ट, इसमें एक्सेप्ट लग जाएगा। कब लगेगा, जब इमेज मिरर के दूसरी तरफ बने, यानी इमेज जो है अदर साइड ऑफ मिरर ना बन जाए, ठीक है, एक्सेप्ट इमेज जो है इस साइड में ना बन जाए तब तक इसको क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे, ठीक है। बिल्कुल वैसा ही ले रहे हैं जैसे मिरर के डायरेक्शन में लेंगे, सब निगेटिव पॉजिटिव लेंगे। एक चीज और, इस लाइन के ऊपर में सारा मेजरमेंट पॉजिटिव है, देखिए है ना पॉजिटिव वाई, और नीचे लेंगे तो सब निगेटिव। यानी कि जब भी रियल इमेज बनेगा, रियल इमेज बनेगा तो सब इस एक्सिस के नीचे बनेगा। रियल इमेज क्या बनेगा, सब एक्सिस के नीचे बनेगा। जब नीचे बनेगा, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगा तो क्या होगा, उल्टे डायरेक्शन में देखिए नीचे में क्या है, वाई निगेटिव है, यानी कि हम लोग ए डैश बी डैश जो लेंगे, ए डैश बी डैश यानी कि इमेज हाइट, इमेज हाइट क्या लेंगे इसको हम लोग, हमेशा निगेटिव लेंगे। कब, जब ये रियल रहेगा तब, रियल इमेज रहेगा तब हमेशा निगेटिव होगा। और जब ए डैश बी डैश जो इमेज हाइट है ये जब वर्चुअल रहेगा, वर्चुअल इमेज रहेगा तो ये क्या लेंगे, हमेशा पॉजिटिव। क्यों, ये तो सीधा बनता है ना, ये तो हम जब भी बनेगा तो ऊपर ही बनेगा, सीधा बनेगा ना भाई। जान ले मान लेते यहां बन गया तो ये क्या बनेगा, पॉजिटिव लेंगे, ए डैश बी डैश। लेकिन जब यहां बन गया ए डैश बी डैश, ये रियल है, ये क्या है, रियल इमेज है, ये क्या है, वर्चुअल इमेज है। वर्चुअल इमेज हमेशा पॉजिटिव, रियल इमेज हमेशा निगेटिव। निगेटिव है दोस्त, negative positive, virtual image positive, real image negative. Real image principal axis के हमेशा नीचे बनेगा तो निगेटिव लेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस के हमेशा ऊपर बनेगा पॉजिटिव लेंगे दोस्त। सब देखिए ना, यहां पर सब है, ऊपर में सारा पॉजिटिव, नीचे सारा निगेटिव, light के डायरेक्शन में सब पॉजिटिव, light के उल्टे डायरेक्शन में सब निगेटिव।
एकदम क्लियर है दोस्त, यही चीज यहाँ पर एप्लीकेबल है। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको ये चीज समझ में आया होगा। अब हम लोग अगले वीडियो में क्या सीखेंगे दोस्त, हम लोग इस पे कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, मैग्निफिकेशन पढ़ेंगे और उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे दोस्त, तब जाकर हमारा मिरर कुछ बनता हुआ नजर आएगा। ठीक है दोस्त, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। नोट्स बना लीजिएगा, नहीं समझ में आए एक दो बार देखिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्त, बाय।